गहलोत सरकार इस बार अपना आखिरी बजट पेश करने वाली है। इसको लेकर आमजन को काफ़ी उम्मीदें हैं। इस बार उन्हें कुछ खास तोहफा सीएम गहलोत द्वारा मिलने वाला है। वहीं वस्त्र नगरी भीलवाड़ा को भी इस बजट से काफ़ी आशाएँ हैं कि अब की बार सरकार उद्योग के लिए कुछ राहत में रेलवे ओवरब्रिज, उद्योगों को बिजली और पानी में राहत के साथ युवाओं में बेरोजगार भत्ता व नई शिक्षा नीति की मांग युवा लगाए रखे हैं।
Rajasthan के आने वाले बजट से वस्त्र नगरी भीलवाड़ा कुछ उम्मीदें रखती हैं। सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि Rajasthan का जल बोर्ड बने ताकि हमें केंद्र सरकार की जो व्यवधान है उससे मुक्ति मिले और भीलवाड़ा में प्रोसेस इंडस्ट्री का मार्ग प्रशस्त हो, क्योंकि डेनिम उद्योग के लिए यदि अंडरग्राउंड वाटर की परमिशन मिलती है तो एक बहुत बड़ा स्कोप है। सेकंड बात, जो टेक्सटाइल पार्क के लिए उन्होंने जोधपुर के लिए पहले भेजा था, हमारी पहले भी मांग थी और अभी भी मांग है कि भीलवाड़ा का भी उसमें प्रोविजन करके भेजे ताकि यहाँ टेक्सटाइल पार्क बनने का मार्ग प्रशस्त हो। तीसरी बात, अभी इंडस्ट्री में सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ रही है, लैंड अवेलेबल नहीं है और रीको की लैंड बहुत महंगी हो गई है। इसलिए जो प्राइवेट लैंड है, एग्रीकल्चर लैंड है, वो उनका कन्वर्जन का जो प्रोसेस है उसे सरल किया जाए। इस प्रकार की तीन डिमांड के बाद जो हमारी एक बर्निंग इशू है वो है बिजली की दरें। पूरे देश में टेक्सटाइल इंडस्ट्री की सबसे ज़्यादा दर Rajasthan में है। हम पुनः ये मांग करते हैं कि न्यूनतम दो रुपया सब्सिडी के तौर पर दें, तब जाके यहाँ की इंडस्ट्री सरवाइव करेगी, अन्यथा इंडस्ट्री के पलायन की गुंजाइश, संभावनाएं, आशंकाएं बनी हुई है और कुछ लोग बाहर गए भी हैं। मैं टेक्सटाइल ट्रेड फेडरेशन के अध्यक्ष के नाते उम्मीद करता हूं कि Rajasthan सरकार हमारी इन वाजिब मांगों पर ध्यान देके बजट में समाधान करेगी।
नमस्ते। जैसा कि आगामी दिनों में राज्य सरकार का जो बजट आने वाला है, उस बजट के अंदर एक छात्र होने के नाते, एक युवा होने के नाते सर्वप्रथम तो मेरी सरकार से मांग रहेगी कि इस बजट के अंदर जो सरकार बनते समय इन्होंने जो घोषणाएं करी थी बेरोजगारी बेरोजगारी भत्ता और नई शिक्षा की, तो सर्वप्रथम तो युवाओं को बेरोजगारी भत्ता मिले और जो इस देश के अंदर जो एक शिक्षा प्रणाली का एक शिक्षा प्रणाली है, एक केंद्र सरकार की तरफ से नई शिक्षा नीति लागू कर दी है, परंतु राज्य सरकार ने भी उस नई शिक्षा नीति को लागू नहीं किया है। तो मेरी मांग है कि एक नई शिक्षा नीति प्रणाली लागू की जाए और जो एक पुराने जमा ज़माने से इस Rajasthan के अंदर जो एक शिक्षा पद्धति चली आ रही है, उस शिक्षा पद्धति को दूर कर इस भीलवाड़ा ही नहीं अपितु पूरे Rajasthan के प्रत्येक महाविद्यालय के अंदर स्मार्ट रूम, स्मार्ट क्लासें चलाई जाए, डिजिटल क्लासें चलाई जाए, जिससे विद्यार्थी आधुनिकता से पढ़ सके।
आधुनिक चीज़ों को विद्यार्थी आसानी से सीख सके।
भीलवाड़ा के रेफरेंस में एक तो सड़कों की जो स्थिति है वो ठीक हो। भीलवाड़ा में रोज अवरोध पैदा हो रहा है आवागमन में तो पुल पुल होना चाहिए, ओवरब्रिज की मांग। प्राइवेट कॉलोनी को चंबल का पानी नहीं मिल रहा है तो उनको भी चंबल का पानी मिलना चाहिए। बिजली की एक बहुत भारी समस्या है क्योंकि औद्योगिक क्षेत्र है जहाँ सरकार दो से तीन रुपये यूनिट में बिजली खरीद रही है और सात से नौ रुपये यूनिट में बिजली बेच रही है, फिर भी घाटा है। इस बारे में मेरा सुझाव है कि अगर सरकार अपने खर्चों से नब्बे परसेंट तक सब्सिडी देके जितने एग्रीकल्चर पंप है उनके उनके यहाँ अगर सोलर पावर लगा दे तो सरकार को भी फ़ायदा है और किसानों को भी फ़ायदा है और इससे बिजली का घाटा और ख़त्म सा हो जाएगा। और कि मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना तो आपने लागू कर दी, लेकिन डीआईसी में इसकी फाइल्स लेने के लिए हमेशा मना करते हैं कि बजट नहीं है। तो आप मुख्यमंत्री जी से, जो वित्त मंत्री भी हमारे, उनसे हमारा निवेदन है कि ऐसी योजनाएं खाली आप लोक लुभावने वादों की वजह से नहीं लगावें और इसको मूर्त रूप में आ, उसको लागू करें इफेक्टिवली, ताकि उद्योगों, छोटे उद्योगों का भी भला हो।
ये बजट युवाओं के लिए जहाँ तक मैं सोचता हूँ बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगा। साथ ही इस बजट में युवाओं के साथ साथ किसान वर्ग, मध्यम वर्ग, सभी वर्गों का ध्यान गहलोत सरकार द्वारा रखा जाएगा। और भीलवाड़ा के लिए विशेष रूप से जहाँ तक हमारी मांग थी कि एक फ्लाईओवर और मिलना चाहिए, हम सभी सोचते हैं भीलवाड़ा वासी की फ्लाईओवर की मांग भी निश्चित रूप से पूरी की जाएगी। साथ ही उद्योग जगत में भी राहत प्रदान की जाएगी, जिससे भीलवाड़ा में और इंडस्ट्री डेवलप हो सके और लोगों को रोजगार मिल सके।